बांगलादेश का मन बहुत ज्यादा परिवर्तन हो रहा है। भारत के खिलाफ बांगलादेश ने चाला की दिखलाने की कोशिश करी। एक तरफ चाइना की नेवी पहुंची चितकामव पोर्ट और दूसरी तरफ होने लगे हैं धमा के जानेंगे क्या चल रहा है। बांगल पाकिस्तान एक ऐसे चक्रव्यू में फंस गया है, जिस चक्रव्यू से निकलना इतना आसान नहीं है, हाला कि इसकी वजहे भी खुद पाकिस्तान है। पहले क्या हुआ करता था? पहले यह होता था, जब पाकिस्तान की स्थापना हुई, तब सबसे बड़ा मददगार पाकिस्तान दौड जाता था, सौधी और सौधी उन्हें भरपूर मदद देता था, कभी खाली हात लोटने नहीं देता था, लेकिन अब सीन बदल गया, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं, MBS के आते ही वो वाला रवया खत्म हो गया, और MBS ने कहा कि देखो, अब वो इजली जो मिल जाता था पैसा, वो पैसा आराम से नहीं मिलने वाला है, है, हालांकि सौधी ने क्यों बदला पत्रा, इसलिए बदला, क्योंकि उन्हें भी समझ में आ गया, कि खुद के रोटी दाल में आफत आ जाएगी, जब तेल का खेल बंध होगा, तो दूर का सोच कर अब इन्होंने भी धीरे-धीरे किनारा करना शुरू कर दिया, और यह पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा जटका था, पाकिस्तान को आदत लग गई लोन लेने की, पाकिस्तान ने चाइना से भी खूब लोन लिया, और अब स्थिती ये हो गई है, कि चाइना की इकोनामी खुद खस्ता हाल हो रही है। चाइना इस वक्त बहुत ज्यादा पैसे से किसी को मदद करने के लिए तैयार नहीं है। और नहीं रिस्ट्रक्चर करने की बात करी, दोनों ही चीज में यहां फंसा। अब इनके पास एक ही उम्मीद थी और वो थी आईएमेफ। आईएमेफ ने शुरुआती दौर में कहा। ठीक है, हम बिलियन डॉलर का आपको लोन देंगे, आपको कुछ नियम का पालन करना पाकिस्तान ने कहा, ठीक है जी, हम पालन कर लेंगे 5 लाख नौकरियों को खत्म कर दिया, इसके अलावे 6 मिनिस्ट्री को भी खत्म करने की बात मान ली, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, ये सब कुछ मानने के बाद भी अब आईएमेफ से मिलने वाला 7 बिलियन यहां पर इन्होंने Special Economic Zone बनाया है, भारत के अंदर भी Special Economic Zone बनाये गए थे, भारत ने अपने अर्थ व्यवस्था को सुचारू करने के लिए कुछ खास-खास इलाके बनाए, और उन इलाकों में जहां कमपनिया नहीं जाया करती थी, कमपनियों को भेजने के लिए इन्हों ने क्या कहा कि ठीक है, जी आप यहां कमपनी बनाओ, हम आपको टैक्स में छूट दे देंगे, अगर आपकी कमपनी यहां पर Special Economic Zone में होगी, तो और ऐसे में भारत की इकोनॉमी के लिए मदद मिली, पाकिस्तान ने यही सोच कर भारत की तरह अपने यहां Special Economic Zone बनाये, लेकि की सारा फाइदा यहां उठा कर कौन ले जा रहा है, यहां उठा कर लेकर जा रहा है, चाइना सिर्फ इतना ही नहीं, अगर टेक्स्टाइल इंडस्ट्री की बात करें, तो पाकिस्तान के अंदर चाइना की 100 कमपनियां अभी यहां पाकिस्तान के अंदर निवेश कर रही है अपना कमपनी खोल रही है। अब इस चीज को लेकर IMF ने कहा है कि देखिए आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। अगर पाकिस्तान को कहा है कि यह सारा जो आपने स्पेशल फंडिंग देना शुरू कर दिया है, सबसिडी देना शुरू कर दिया है, टैक्स में छूट देना शुरू कर दिया, यह सारा बंद करो, इस सारी चीजों को बंद करो, जो चाइना के लिए एक बड़ा जटका माना भारत के लिए अच्छी बात है, सीपक कमजोर होगा और सीपक के साथ साथ चाइना की पकड़ भी इस इलाके में जो काफी हद तक कमजोर हो चुकी है और भी ज्यादा कमजोर होगा, खैर जहां भारत के एक तरफ ये सब कुछ-कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ बात करें भारत के दूसरी तरफ बांगलादेश, बांगलादेश और भारत की स्थिती अभी एक ऐसे रिष्टे के तरफ बढ़ गई है, जो काफी नाजुक मोड में है भारत ने ओफिशियल इस बात को कहा कि बांगलादेश में हिंदूओं के साथ, दुर्गा पूजा के साथ जो हो रहा है वह गलत है ऐसा होना नहीं चाहिए, हालांकि इसका असर भी देखने को मिला यूनुस खुद पहुँचे ढाकेश्वरी मंदिर और यहां पर इन्होंने स्पीच दिया भाशन दिया कि सब के अधिकार सुरक्षित रहने चाहिए हमें ऐसा बांगलादेश बनाना है, लेकिन बांगलादेश का वो कल्चर आगे रहेगा नहीं रहेगा ये तो अभी फिलहाल देखकर लगता नहीं है कि बांगलादेश पहले वाला वो बांगलादेश रह पाएगा पर एक चीज देखने को मिल रहा है, अचानक से शनिवार को यहां पर पहुँच गई चाइना की नेवी भारत के पड़ोसी देश में तख्ता पलट के बाद स्थितियां तो बदल ही रही है जो देश भारत के साथ हुआ करता था, वह भारत विरोधी बना हुआ है हिंदूओं पर जो चीजें हो रही है, सो हो रही है चीनी नौसेना के एक बेड़े ने शनिवार को बांगलादेश के चटगाव बंदरगाह का दौरा किया अगस्त में बांगलादेश में तख्ता पलट और अंतरिम सरकार के सत्ता में आने के बाद यह पहला विदेशी बेड़ा है बांगलादेश में चीन के राजदूत याववन ने इस मौके पर कहा कि ढाका में हाल में हुए राजनीतिक बदलाव के बावजूद चीन और बांगलादेश संबंध आगे बढ़ाते रहेंगे चीनी दूतावास ने भी कह दिया कि बांगलादेश की घरेलू स्थिती में चाहे जो भी बदलाव आए हो चीन बांगलादेश संबंध को विकसित करने के लिए हम पहले जैसे हैं और हमारी जो पारंपरिक दोस्ती है मैत्रिपूर्ण आदान प्रदान है और हम बी आराई को भी बढ़ाना चाहते हैं बांगलादेश के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं इससे पहले ओवेन और चीनी नेवी फ्लीट के कमांडर क्यू जिगवा और जिंग गेन सान ने चट्टो ग्राम बांगलादेश नौसेना बेडे के कमांडर रियल एड्मिरल मोहमद मोईनुल हसन और रियर एड्मिरल स.मोनी रजमाना कात और कहा कि हम लोग समुद्री तौर पर एक दूसरे को मजबूत करने का काम करेंगे अब बांगलादेश की नेवी यहां पहुँचने लगी है अमेरिका क्या कह रहा है? अमेरिका कह रहा है कि हाँ जी हम तो आपके साथ मिलकर यहां काम करेंगे बढ़िया से काम करेंगे चाइना धीरे-धीरे यहां अपनी पकड को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा है लेकिन चाइना सफल नहीं होगा आपको बता दूँ जिस इलाके पर चट्टो ग्राम में इसके पहुंचे हैं सीप सबसे पहली बात है चट्टो ग्राम जो पोट है उसका निर्मान में चाइना का हाथ रहा है और कहां तो ये भी गया था कि चाइना के सब मरीन्स वगेरा शेक हसीना के रहते हुए यहां पहुचने लगे थे तो अभी नेवी पहुची है तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन अभी चाइना के लिए मुश्किलें ज्यादा है इस इलाके में चट्टो ग्राम के आसपास में हिल ट्रैक्ट एरिया में पहले से अल्प संख्यक समुदाय विरोध में है सरकार और अल्प संख्यक समुदाय के बीच में यहां टेंशन जारी है इसके अलावे यहां पर पिछले कुछ दिनों से एक बड़ी ही अजीब घटना हो रही है बार-बार यहां पर देखने को मिल रहा है तबाह हो रही है तेल और LNG के टैंकर देखिए यहां पर एक बार फिर फिर से एक LPG वेसल्स में आग लगी है 31 लोगों को बचाया गया है और यह समस्या इस वक्त बुरी तरीके से बांगलादेश के इस पोर्ट में हो रहा है BLPG सोफिया इस वेसल्स में आग लग गया जिसके बाद एक बड़ा धमाका हुआ कहा जा रहा है चितगमव पोर्ट में करीब रात के एक बजे यह चीज हुई है वैसे भारत को तयार रहना होगा भारत को अब दो नहीं तीन-तीन फ्रंट के लिए तयार रहना होगा वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार